तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारे बहुत सारे भाई बहन ऐसे हैं जो कि भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती का इंतज़ार काफ़ी बेसब्री के साथ कर रहे हैं। काफ़ी सारे बच्चे ये जानना चाहते हैं कि नई भर्ती कब आएगी, कितने पोस्ट पर आएगी और इसका ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट होगा। तो दोस्तों, रिसेंटली में हुआ क्या है कि भारतीय डाक विभाग की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि अट्ठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस को जारी किया गया था। इसमें जो gds की नई भर्ती आने वाली है दो हज़ार चौबीस में, इसमें क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा, इसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे देखिए स्क्रीनशॉट लगा दिया है नोटिफिकेशन का, इसे आप सभी लोग अच्छे तरीके से रीड कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको रीड करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप चले जाइएगा टेलीग्राम चैनल पर। मैंने टेलीग्राम चैनल का लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां पर इस नोटिफिकेशन को डाल दूंगा, वहां से आप सभी लोग इसे अच्छी तरीके से रीड कर सकते हो। दोस्तों, इस नए नोटिफिकेशन में जिक्र किया गया है रूल थ्री का, जो कि gds कर्मचारी का ट्रांसफर से रिलेटेड है। उसके अलावा यह भी बताया गया है कि जो फ्रॉड होते हैं ना भारतीय डाक विभाग की भर्तियों में, उसको कैसे रोका जाए। तो सबसे पहले मैं यहां पर आपको gds थ्री रूल के बारे में बताता हूं, जो कि gds कर्मचारी के ट्रांसफर से रिलेटेड है। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि इस रूल के बारे में नहीं जानते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, भारतीय डाक विभाग के द्वारा एक नई पोर्टल की शुरुआत की गई है, जिसमें होता जानते हैं क्या है, वे कर्मचारी जिनका कि एक साल पूरा हो जाता है ना भारतीय डाक विभाग में कार्य करते हुए, उनको ट्रांसफर से रिलेटेड पोर्टल की शुरुआत यहाँ पे की गई है, जो कि एक साल में चार साइकिल चलती है, यानी कि चार चक्र चलते हैं दोस्तों। लेकिन इसे अब घटा करके दो बार किया जाएगा, क्योंकि इसमें होता क्या है दोस्तों कि समय ज़्यादा ज़ाया होता है और जो नई भर्ती होती है ना उनके प्रोसेस में देरी देखने को मिलती है। तो इस वजह से अब क्या होगा कि केवल दो बार ये ट्रांसफर पोर्टल जो है ओपन होगा gds कर्मचारियों के लिए। और पहले क्या होता था कि जो स्थानीय भाषा का ज्ञान नहीं भी है तो वहां पर भी gds कर्मचारी को उस post office में, इस बीओ में भेज दिया जाता था। लेकिन अब वर्तमान समय में क्या होगा कि जब दो बार ये पोर्टल ओपन होगा ना, तो उसमें स्थानीय भाषा का ज्ञान होना चाहिए gds कर्मचारी को, तभी वहां पर ट्रांसफर किया जाएगा। नहीं तो होता क्या है दोस्तों कि gds कर्मचारी को काफ़ी सर्वाइव करना पड़ता है वहां पर रह करके, क्योंकि उनको लोकल लैंग्वेज की जानकारी होती नहीं है, उनको ट्रांसफर तो कर दिया जाता है लेकिन उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो अब ट्रांसफर से पहले ये चीज़ पूरी तरीके से देख लिया जाएगा कि वहाँ का लोकल लैंग्वेज जो है क्या है और gds कर्मचारी को वहाँ का लोकल लैंग्वेज आ रहा है कि नहीं, तो तब जा करके उनको जो है ट्रांसफर किया जाएगा। तो ये वजह है दोस्तों भारतीय डाक विभाग में जो नई भर्ती आने में डिले हो रहा है, एक तो ये वजह है, और दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है ना कि आप सभी लोग को मालूम है इस वक्त स्पेशल ड्राइव की जो भर्ती आई थी बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस सीटों पर, उसका भी सिलेक्शन प्रोसेस चल रहा है, उसका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस चल रहा है। और जब तक वो प्रोसेस पूरी तरीके से खत्म नहीं हो जाएगा दोस्तों, विभाग जो है उधर भी उलझी हुई है, ठीक है ना, जिस वजह से नई भर्ती को आने में इतना डिले देखने को मिल रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा इस बार। देखिए, पहले क्या होता था कि सेकेंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो भी छात्र और छात्राएं अनुपस्थित होते थे ना, उनकी सीट जो है वो खाली रह जाती थी, यानी कि रिक्त रह जाती थी। लेकिन अब नए नोटिफिकेशन के अनुसार ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्तों। इसमें क्या होगा कि जो सेकेंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो भी कैंडिडेट अनुपस्थित होते हैं, नहीं जाते हैं, उनकी जगह पर जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है ना, उनको मौका दिया जाएगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि वो सीटें अब रिक्त नहीं होंगी, वो सीटें अब खाली नहीं होंगी, उनकी जगह पर शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों और बहुत अच्छी बात भी है। देखिए दूसरा पॉइंट ये है कि ऑनलाइन आवेदन करते समय आईडी प्रूफ को अपलोड नहीं किया जाएगा। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है, ये प्रोसेस तो पहले से भी चलता आ रहा था कि ये चतुर्थ श्रेणी के पद पे भर्ती आती है भारतीय डाक विभाग में दोस्तों, जिसमें कि एबीपीएम, बीपीएम और ग्रामीण डाक सेवक के पद शामिल होते हैं। तो इसमें किसी प्रकार का कोई भी आईडी प्रूफ जो है अपलोड नहीं किया जाएगा आवेदन करते समय में, क्योंकि होता क्या है दोस्तों कि चतुर्थ श्रेणी की ये भर्ती है और इसमें जो है उन्होंने नोटिफिकेशन में साफ तौर पर बता दिया है कि आईडी प्रूफ को अपलोड नहीं किया जाएगा। जिस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन पहले से होता था ना, सेम उसी प्रकार से होगा। अब देखिए ये जो नया नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, ये एक इशारा है कि नई भर्ती जो है वो आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। अगर ऐसा ना होता तो ये भारतीय डाक विभाग की तरफ से नया नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता। तो यहाँ पर आप सभी लोग समझ सकते हो दोस्तों, आप सभी लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट्स जो है वो पूरी तरीके से रेडी कर लीजिए, क्योंकि भारतीय डाक विभाग में नई भर्ती अब बहुत जल्द आपको देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा अगला पॉइंट यहाँ पे क्या बताया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय में जिसके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता था, यानी कि जाति प्रमाण पत्र नहीं होता था, उनको पहले रिजेक्ट कर दिया जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा दोस्तों। अब क्या होगा कि विभाग के द्वारा आपको समय दिया जाएगा, जो भी समय मुहैया कराए, यानी कि 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आपको समय दिया जाएगा। अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है ना सेंट्रल लेवल का, तो आपको समय दिया जाएगा कि आप इतने दिन के अंदर जो है कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, आपको रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। लेकिन अभी तक के प्रोसेस के अनुसार क्या होता था कि अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता था तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाता था। तो ये एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों, अब आपको रिजेक्ट जो है नहीं किया जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि कौन कौन से दस्तावेज आपको ले करके अभी तैयार रखने हैं, जिससे कि नई भर्ती में आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। तो मैंने कई बार आपको बताया है, सबसे पहले तो हाई स्कूल का मार्कशीट सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी सेंट्रल लेवल का, रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिसे कि हम लोग परमानेंट निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं, वो आपके पास होना चाहिए। आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए दोस्तों, और आधार कार्ड और हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट है उसमें आपका नाम, पिता का नाम, एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सेम होना चाहिए, उसमें किसी प्रकार का कोई भी मिसमैच नहीं होना चाहिए। ये सारी डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। उसके अलावा आप मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, पैन कार्ड होना चाहिए, बस इतनी सारी सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, उसके अलावा आपका कुछ भी नहीं लगेगा। और दोस्तों अगर आपके अच्छे परसेंटेज हैं, मैंने आपको बताया भी था कि कितने परसेंटेज अगर आपके होंगे तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो और आपके 80 परसेंट से प्लस मार्क्स है ना, तो आप लोग जरूर अप्लाई कीजिएगा। उसके अलावा अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, तो आपके अगर 70 प्लस परसेंट मार्क्स हो ना, तो आप लोग जरूर अप्लाई कीजिएगा इस नई भर्ती में दोस्तों। क्योंकि ये देखिए जो नोटिफिकेशन है gds ऑनलाइन इंगेजमेंट का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है भारतीय डाक विभाग के द्वारा। तो दोस्तों ये एक कहीं ना कहीं जो है इशारा है कि भारतीय डाक विभाग में आपको नई भर्ती बहुत जल्द देखने को मिलेगा। जितनी जल्दी से जल्दी इस प्रोसेस को पूरी कंप्लीट कर लिया जाएगा दोस्तों, उसके बाद जो है आपको ये नया भर्ती आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, परेशान मत होइए। जब भी इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा, देखिए मैं आपको यहाँ पे फेक जानकारी नहीं देता हूँ दोस्तों, ठीक है ना। जब तक कोई ऑथेंटिक जानकारी नहीं आती है भारतीय डाक विभाग की तरफ से, तब तक मैं अपनी तरफ से वीडियो नहीं बनाता हूँ। मैं कोशिश यही करता हूँ कि आपको पूरी तरीके से सटीक जानकारी दिया जाए। तो जब भी ऑथेंटिक कोई जानकारी आएगी या फिर कोई नोटिफिकेशन आएगा भारतीय डाक विभाग की तरफ से, तब मैं सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको जानकारी दे दूंगा। इसलिए चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि रूल थ्री ए के बारे में नहीं जानते थे कि जो कि gds ट्रांसफर से संबंधित है, उसको मैंने आपको ये बता दिया है कि यहाँ पर gds रूल थ्री क्या होता है, उसके अलावा क्या 2024 की नई भर्ती में क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है। इससे आप लोग सहमत है कि नहीं सहमत है, आपका क्या ओपिनियन है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।